हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल MonuElectricals में। तो आज के वीडियो में यह बताने वाले हैं कि विदेशी टॉर्च का चार्जर रिपेयरिंग करना किस तरीके से रिपेयरिंग कर जाता है, अगर इसका वायर टूट जाए तो किस तरीके से इसका जो है वायर चेंज किया जाता है। तो दोस्तों ये टॉर्च है, देख रहे हैं, और ये चार्जर है। दोस्तों अभी आप लोग को चार्जर लगा के दिखा रहे हैं, देखिए इस तरीके से लगता है, इसमें इस तरीके से चार्जर लगा के देख दिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर बटन भी ख़राब हो चुका है, देखिए नहीं जल रहा, ठीक है। चार्जर बाहर निकालते हैं और चार्जर में आप लोगों को बताते हैं कि देखिए यहाँ पे टूट गया है और इसीलिए काम नहीं कर रहा है, दो जगह से टूट गया है और इसीलिए काम नहीं कर रहा है। तो चलिए इसको खोलते हैं और खोल कर इसका जो है चेक करेंगे क्या ख़राब है। तो दोस्तों चार्जर तो बिल्कुल अच्छा है, बस इसका वायर जो है ख़राब हो चुका है, तो वायर हम जो है चेंज करेंगे। देखिए वायर ये जो है दस रुपये का मार्केट से मिल जाता है आप लोग को। किसी भी मार्केट में जाएंगे और रेडियो वाले जो टीवी वगैरह बनाते हैं उनके पास ये मिल जाता है आसानी से। तो दोस्तों देख लेंगे पहले जो तार जुड़ा हुआ है वह उसको डिसोल्डिंग करने के लिए। तो सबसे पहले ये ध्यान रखेंगे कि हम कौन सा तार कहाँ पे निकालते हैं, क्योंकि इसमें प्लस और माइनस जो ध्यान ज़्यादा देना रहता है। तो इस तरीके से इसमें बहुत ज़रूरी है आपको कि कहाँ से रेड और कहाँ से येलो पीला जो भी इसमें वायर में है नीला, उसको कहाँ से निकाल रहे हैं। तो इस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखिए। देखिए अभी नया केबल हम ले चुके हैं, देखिए वायर है, इसमें एक रेड एक ग्रीन है। तो हम पहले ही ध्यान रख लेंगे कि कहाँ से कौन सा रेड वाला कहाँ पे लगा था और ग्रीन वाला कहाँ पे लगा था, क्योंकि डीसी में जो है प्लस और माइनस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये चार्जर क्या होता है, एसी करंट लेता है और उसको डीसी चार से तीन, तीन चार दो वोल्ट का इस तरीके से बना के डीसी करंट दे देता है। तो देखिए जहाँ से हम ग्रीन तार निकाले थे वहीं पे इसको जोड़ दिए। आपको नहीं समझ में आ रहा है तो एक बार इसका फ़ोटो खींच लीजिए अपने कैमरा से, उसके बाद यहाँ पे तार खोलिए और तार खोलकर फिर उसी तरीके से इसको जोड़ दीजिए। इसमें कुछ करना नहीं है, दो मिनट में आपका कम से कम पचास से सौ रुपये तक बच जाएगा। देखिए, और कहीं ले जाने की ज़रूरत भी नहीं है, अपने घर पे ही चेंज कर सकते हैं इसको। देखिए अब अच्छे से जुड़ गया। अब इसको क्या करेंगे, अच्छे से इसको देख लेंगे कहाँ पे बैठेगा, इसको अच्छे से बैठा लेंगे, बैठा के इसको बंद कर देंगे। बस ज़्यादा ज़्यादा आपको कितना टाइम लगा, दो से तीन मिनट। दो दो से तीन मिनट में आप पचास से सौ रुपये बचा लेंगे। इस तरीके से कुछ रहता नहीं है इसमें, बस प्लस और माइनस का ध्यान रखना रहता है। कहीं से भी वायर लाकर और आप चेंज घर पे ही कर सकते हैं। तो देखिए उसी तरीक़ा से जैसे खोले थे उसी तरीके से बैठा दिए और जो है चार्जिंग कंप्लीट हो गया है। अब ये चार्जर को चेक करेंगे इसमें बोर्ड में लगाकर। तो चलिए बोर्ड में लगा लेते हैं। बोर्ड में लगाकर और फिर आप लोगों को चेक कराएंगे।
तो दोस्तों इस तरीके से हम जो है बोर्ड में लगा दिए और टॉर्च में भी आप सभी को लगा के दिखाएंगे कि ये चार्जर सही हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए इसको जलाते हैं और आप लोगों को चेक कराते हैं। तो देखिए टॉर्च जो है बहुत अच्छा जल रहा है, देख रहे हैं। अब चार्जर को बाहर निकालते हैं और देखते हैं चार्जर सही हुआ है कि नहीं, क्योंकि इसमें कोई indicator, कोई मतलब चार्जिंग लाइट नहीं लगा हुआ जिससे कि चार्ज के लिए मालूम चल जाए कि हाँ चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए चार्जर लगाते ही ये तेज़ हो जाता है और चार्जर निकालते ही ये थोड़ा धीमा हो जाता है। अब देखिए थोड़ा देर में लगाते हैं तो तेज़ हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से विदेशी टॉर्च का चार्जर रिपेयरिंग आप कर लेंगे घर पर ही। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें।